प्रतिभा और शालीनता के प्रतीक स्मितापाटिल ने फ़िल्म प्रेमियों के दिल में एक स्थायी जगह बनाई हुई है। हालाँकि कम उम्र में वह इस दुनिया से चली गई थी, लेकिन भारतीय सिनेमा में उनका योगदान अमिट है। इस दिग्गज अभिनेत्री और उनकी उम्दा विरासत से जुड़ी कुछ खबरों को हम आपको बताएँगे। तो चलिए आज हम बात करते हैं आपसे स्मितापाटिल के बारे में। आपको बताते हैं कैसे उनकी मृत्यु हुई थी। 17 अक्टूबर 1955 को जन्मी स्मितापाटिल एक बहुत ही अच्छी अभिनेत्री थी, जो मुख्यधारा और समांतर सिनेमा में अपने अच्छे प्रदर्शन के लिए जानी जाती थी। <clears throat> स्मितापाटिल के पिता शिवाजी राव गिरधर पाटिल एक प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ थे और उनकी मां विद्याताई पाटिल महाराष्ट्र के खानदेश क्षेत्र के शिरपुर गाँव में एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में काम करती थी। सिनेमा में स्मितापाटिल का सफ़र उल्लेखनीय से कम नहीं था। उन्होंने 1970 के दशक के अंत में अभिनय शुरू किया था और अपने असाधारण प्रदर्शन के लिए जल्द ही उन्होंने पहचान हासिल कर ली थी। 1970 में स्मिता ने मुंबई दूरदर्शन के लिए न्यूज़ न्यूज़ रीडर के रूप में टेलीविज़न पर अपनी शुरुआत की थी। उन्होंने अपने सम्मोहक परफॉर्मेंस और प्रभावशाली भूमिकाओं से अपने लिए एक अलग जगह बनाई थी। उन्होंने इस धारणा का खंडन किया था कि फ़िल्म अभिनेत्रियों की त्वचा जो है वो गोरी होनी चाहिए, यानी रंग गोरा होना चाहिए। उन्होंने अपनी सांवली त्वचा यानी सांवले रंग और प्रतिभाशाली अभिनय क्षमता की बदौलत लाखों लोगों के दिलों पर राज किया। उन्होंने मराठी फ़िल्म उद्योग और बॉलीवुड में महत्वपूर्ण योगदान दिया। स्मितापाटिल की प्रतिभा और समर्पण ने उन्हें कई तारीफ़ें दिलवाई और फिल्मी प्रेमियों के दिलों में जगह दिलवाई थी। स्मितापाटिल पहली बार स्क्रीन पर मराठी फ़िल्म सामना में कमली के रूप में आई थी और बाद में बॉलीवुड फ़िल्म मेरे साथ चल में गीता के रूप में दिखाई दी थी। मंथन, भूमिका, आक्रोश, जैत रे जैत और कई ऐसी फ़िल्में थीं जिन्होंने उन्हें पहचान दिलाई थी। फ़िल्म भूमिका में उन्होंने जिस तरह के व्यक्तित्व का किरदार निभाया था, इसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला था। उन्हें मराठी फ़िल्म जैत रे जैत और उम्बरथा में अपने अभिनय के लिए भी पहचाना गया। इसके लिए उन्हें फिल्म फेयर पुरस्कार मिला था। भारत सरकार ने उन्हें देश के सर्वोच्च सम्मान, नागरिक सम्मान पद्मश्री से सम्मानित किया था। स्मितापाटिल की आखिरी फ़िल्म गलियों के बादशाह थी। ये उन्नीस सौ नवासी में आई थी। स्मितापाटिल अपना खुशहाल जीवन अपने पति के साथ, राज बब्बर के साथ जी रही थी, लेकिन डिलीवरी के बाद कुछ जटिलताओं के कारण स्मितापाटिल की असमय ही मृत्यु हो गई थी। निधन से पहले वह केवल छः घंटे तक अपने बेटे प्रतीक बब्बर को देखने के लिए ज़िंदा रही थी। भारत के सर्वश्रेष्ठ निर्देशकों में से एक मृणाल सेन ने कहा था कि अभिनेत्री की मृत्यु चिकित्सा कदाचार के कारण हुई थी। चिकित्सा में लापरवाही के कारण यानी उनकी मृत्यु हुई थी। स्मितापाटिल की मृत्यु हो गई थी।
और इसको कहा जाए तो ये बहुत ज़्यादा लापरवाही की वजह से हुई थी। स्मिता पाटिल का ध्यान नहीं रखा गया था, जिसकी वजह से उनकी डिलीवरी में लापरवाहियाँ हुई और उनकी डेथ हो गई थी। उनके बेटे का पालन पोषण उनके माता पिता ने मुंबई में किया है। स्मिता पाटिल का जन्म 17 अक्टूबर 1956 में हुआ था। भले ही स्मिता पाटिल का फिल्मी सफ़र सिर्फ़ 10 साल का रहा हो, लेकिन बहुत से काम ऐसे हैं जो चर्चा में रहते हैं, जिनमें से इनकी राज बब्बर के साथ शादी और इनकी इस तरह से अचानक मौत चर्चा में रहेगी हमेशा और रही है। वो जो भी रोल करती थी उसी में ढल जाती थी।
स्मिता पाटिल।
ने अपने छोटे फिल्मी सफ़र में ऐसी फ़िल्में दी जो भारतीय फ़िल्मों के इतिहास में मील का पत्थर साबित हुई। उन अपनी छाप छोड़ने वाली फ़िल्मों में जहाँ भूमिका, मंथन, मिर्च मसाला, अर्थ, मंडी और निशांत फ़िल्में हैं तो दूसरी तरफ़ नमक हलाल और शक्ति जैसी व्यावसायिक फ़िल्में भी कतार में हैं।
स्मिता पाटिल।
पाटिल की माँ नहीं चाहती थी कि वह राज बब्बर के साथ शादी करें, क्योंकि राज बब्बर पहले से शादीशुदा थे। वो कहती थी कि महिलाओं के अधिकार के लिए लड़ाई करने वाली स्मिता किसी और का घर कैसे तोड़ सकती है। स्मिता के लिए उनकी माँ रोल मॉडल थी, लेकिन अपनी ज़िंदगी में एक फ़ैसला वो भी शादी का बहुत मायने रखता है। राज बब्बर से अपने रिश्ते को लेकर स्मिता ने अपनी माँ की भी नहीं सुनी, उन्हें उन्हें राज बब्बर से शादी की। उनकी मम्मी इस बात पर उनसे बहुत ज़्यादा गुस्से हो गई थी और उनमें बातचीत बंद थी। स्मिता पाटिल को वायरल इन्फेक्शन की वजह से ब्रेन इन्फेक्शन हुआ था। प्रतीक के पैदा होने के बाद वो घर आ गई थी। वो बहुत जल्द हॉस्पिटल जाने के लिए तैयार नहीं होती थी। कहती थी कि मैं अपने बेटे को छोड़कर हॉस्पिटल नहीं जाऊँगी। जब ये इन्फेक्शन बहुत बढ़ गया तो उन्हें जसलोक हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। स्मिता पाटिल के अंग एक के बाद एक फेल फेल होते गए। कुछ दिनों के बाद तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को स्मिता पाटिल का निधन हो गया। स्मिता पाटिल का कहना था कि जब मैं मर जाऊँ तो मुझे दुल्हन की तरह सजा देना। राज बब्बर जब हॉस्पिटल में पहुँचे, उस वक्त स्मिता पाटिल ने ये फैसला कर लिया था कि अब वो राज बब्बर से रिश्ता तोड़ लेंगी, लेकिन ऊपर वाले ने उन्हें इतना समय नहीं दिया। और ये बहुत ही दुखद है कि जो उनका मेकअप करते थे मिस्टर दीपक, उन्होंने बताया कि दुनिया में शायद ही कोई ऐसा मेकअप मैन होगा जिसने इस तरह से मेकअप किया होगा, क्योंकि स्मिता पाटिल उनसे हमेशा कहती थी कि दीपक अगर मैं मर जाऊँ तो मेरा इसी तरह का मेकअप करना तुम। और उनकी अंतिम इच्छा के मुताबिक स्मिता पाटिल को दुल्हन के तरह सजाया गया था, सुहागन की तरह मेकअप किया गया था और मेकअप किया था दीपक जी ने। तो ये थी देखिए स्मिता पाटिल जी के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को और शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो।